है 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 यह वह जो है। उसे होतोरो यह होगे आजाओ यह पार जो होगे है यह पाकील आया की नहीं कि राझे कि पीछे चिपकर तरी गुणा नहीं चिपेंगे अधालत में तेरा दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा अरे गलत प्रेवी हो गई हाँ अरे दया रहा धाया हल्दी राम हमारे पास तुम्हारे किलाब बहुत सबूत है अब तू नहीं बेचेगा अधमी शिवा ज कि भूम आपने को का शुखते हां अ अरे हमरा नाम हल्दी राम है कि चलो हम कल भी पुलिस डेपार्टमेंट के लिए स्ताहग अश्डर्ध है और हम ऐसा रहें गे ही he है हल्दी राम की गैंग का कोई आदमी सरकारी गावा बन जा है उनकी गैंग का आदमी हमारा प्रवर क्यों बनेगा मुझे एक रासा नजार आ रहा है वो क्या शिवा ने जिस लड़की का जिक्र किया उनिशा चोपड़ा उसे हेड़ पॉर्टर बुलवाई है शिवा का पॉर्डिस वालों के साथ घुस पैठ है अब जो करना मेरे को करना मैं जब जेल के बाहर जाएगा तो सबसे पहले हल्दी राम की रीट की हड़ी तोड़ेगा और वो रीट का हड़ी है पंडित मैंने आपको इसलिए बुलाया है कि मैं चाहता हूं कि आप पुलिस की मदद करें मुझसे कैसी मदद चाहते हैं डिपार्टमेंट चाहता है कि पंडित हल्दी राम के खिलाफ सरकारी गवाह बने और इस काम के लिए आप पंडित को कण्विंस कर सकती है मेरे कहने से पंडित सरकारी गवाह क्यों बनेगा तौह आप कहना चाहते हैं कि पंडित की गुनएगार में हूं गुनेगार तो तुम होई निशा चुमड़ा, क्योंकि तुम ने ऐसे हालात पैदा किये हैं, जिससे एक सीधा साधा भोला इंसान गुनेगार अपा पंडित बन गए, मेरा बश्चली तु पंडित से पहला में तुम्हें गरफतार कर दो और सजा दिलवाओं पुलीस डिपार्टमेंट का काम ये नहीं, कि एक सिजिजन को धमकी दे, उसकी इंसल्ट करें, बलकि आपका काम है क्रिमिनल को रेस्ट करें, उसे सजा दिलवाएं पंडित हर क्रिमिनल की तरह पकड़ा जाएगा, उसे फासी भी हो जाएगे और शायद उस दिन तुम्हें आए ऐसास होगा कि उसकी माथ के जिम्मेदार तुम हो पंडित की जिंदगी तुमने तबाह कर ही ती, उसे सरकारी गवाव बना कर, कम से कम एक बार दोसका बहा कर दो पुलीस वालों का दिमाग खराब हो गया है, वो कहते हैं के मेरे कहने पर पंडित सरकारी गवाव बन जाएगा, इम्रान मेरा क्या रिष्टा है उसके साथ, क्या लेना देना है मेरा जस्ट रिलाक्स, इविल डिसकस दिस लीटर, मैं नमाज पढ़के भी आया है नीशा, कैसी हो तुम, तांग आ गई हूं मैं, तुम्हारी वज़ा से आज मेरी ये दुर्गती हो गई है, कि इस शेर की सड़कों पे डर डर के चलना पड़ता है मुझे, अपने इगर में देश्ट और खौफ में जी रही हूं मैं, और अब तो पुलीस वाले भी मेरे पी जबा की तित्धी निकली है, समय बहुत कम है, इसलिए इन काडों में से कोई व्यकार पसंद कर लो, आज ही छपवानिया संगती है कर दो की अब मैंने तुम्हारे मूंसे एक शब भी नहीं सुना निश्वा मैं अपराधी बना क्योंकि मैंने तुमसे प्रेम किया और अगर तुम्हारा प्रेम सच्चा नहीं था बलकि तुमने मेरे साथ शड़े अंतर रचाया था तो तुमने बहुत बड़ा पाप किया निशा और तुम्हारे इस पाप का प्राश्चित यही है कि तुम मुझसे पढ़ रहा होता है तो उसके सामने से नहीं गुजरते, समझी? नीशा, जब तुम पुलीस कमिशनर से बात करूगी, तो उने 27 तारिख को हमारे विभा का नियोता जरूर देना तुम्हारा जिमार खराब हो गया है, तुम समझ से क्या हो आपने आपको, मैं तुम से शादी करूगी? I'll have you arrested, अर्चन दिख्षित, तुम्हें पास ही होगी निशा, आर यौल राइट? मैं अर्चन को किसी सुनसान जगह पर बुला कर, पुलीस को इनफॉर्म कर दूँगी, फिर ये किसा हमेशा के लिए खातम हो जाएगा पेवकुफों की तरह बात मत करो निशा, पुलिस आज तक खुद पंडित को गिरफतार नहीं कर पाई है, इसलिए वो तुम्हारे कंधे के ऊपर बंदूख रखकर चलाना चाहती है, तुम्हारा और पंडित का जाती जगणा है, एपसिलूटली परसनल, तुम्हारा अपन मसला है, तुम्हें खुद ही सुलजाना पड़ेगा, इस तट क्लियर? पर इम्रान में क्या करूं, कैसे करूं, और पुलीस समझती है कि अर्जुन दिक्षित को पंडित बनाने की जिम्हदार मैं हूँ, वो तो तुम हो, शदाप, यह सब क्या है पापा, शगुल, किसका श उसके आदमी यहां आए थी, पंडित ने तेरी बेहन की तस्वीर पर फूल माला चड़ाई, भूप दिया दिखा कर, माफी मांगी, और अपनी तरफ से, अपनी तरफ से आज तेरे साथ सगाई पकी करके गया, यह अंगूठी भी रख कर गया, यह अंगूठी भी रख कर ग कंडित को फोन देना, अच्छा ज़रा होल्ड करना, आपका फोन है, मुझे किसी से बात नहीं करने, आपकी ने शा का फोन है, ने शा का फोन है, ने शा, अलो ने शा, ने शा का फोन है देखना भी पिर पगल हो जाए जॉनी हफीज निशा मुझसे मिलना चाहती है कल सुबह वारेश का भूत माशूक मिली तो खुमार है ना मिली तो बुखार कि तुम लोग यहीं रुको कि निशा तुमने मुझे यहां क्यों बला है तुम्हारे मेरे बीच की इस दूरी को मैं हमेशा के लिए खतम करते ना चाहती हूं क्या तुम मेरे जीवन साथ ही बनोगे मेरे साथ घर बसाओगे मेरी अंतम इच्छा तो यही है निशा पर तुमसे सुनकर विश्वास नहीं हो रहा पर इस इच्छा का कल भहत भयानक है अर्जुन तुम सामने रहोगे तो मैं सुहागन रहोगी आखों से ओजल होता ही विध्वा होने का डर रहेगा और कौम सा गुनेगार अपने अशिश गुंडे उसे अपना मुख्या मान लेंगे बेती हुई तो कोई भला लड़का उसके साथ घर नहीं बसाएगा जिस गुंडे के पल्ले बांतोगे उम्र काटतेगी ना हम शांती से जी पाएंगे ना हमारा परिवार क्या यही सपना है तुम्हारा क्या यही कर दोनका आतेमदे एला हमारा यही है तुम्हारा तो की आदेमारा यही जिसा बांतोगा यही जिसके नाफरत कर यह जिएन तेक्षए तुम्हारा यही जिसा नफ्रत करती हूँ आई हेट यू बाबा बाबा निशा बेटी बाबा चलो यह गार चोड़के चलते और हुआ क्या बेटी मैंने मैंने पंडित को जहां से माने की कोशिश की क्या किया तुने है इश क्या और में क्या करती पापा उसने मेरा सांस लेना मुश्किल कर दिया था दिना अराम कर दिया ता रहने से तो अच्छा था मैं उसे उसे ख़सम कर देती पर वो बच मत गया दीदी क्या ट decision T कि आई कि कुछा ठाओं कुछा रहाँ अजड़ कुछा रहाँ कुछा वट वश्यराइ भाँ मैं बत्युका हम एगे हम भाँ तुमसे प्यार कताओ। में प्यार करताओ… ठीओ में तूमसे प्यार कताओ… प्यार करताओ… विह पलाईश नमें। श्लोर के नमें डिएाओ बापा आज में इस ध्याय को हमेशा के लिए सबाब कर दूगा ऑप पुलिस पड़ी को आज डिस मेरे पेंदी कुलेगे पुलिस पुलिस परोग। यह लो शादी का चोड़ा तुम्हारा अभी इसी वक्त में रसाथ भी बाह होगा ये शादी का जोड़ा नहीं कफन है मेरे लिए लिशा जोड़ा उठाओ मैं विदिवत विवा के त्यारी करता हूं विवा कौन करेगा मुझसे विवा अर्चुन दिक्षित जिसकी वजा से मेरी मासूम बेहन को जिन्दगी गवानी पड़ी वो कार जो पचासों मंत्र तो प पंडित पर तुमसे शादी हर किस नहीं करूंगी तो आज यहां तो साथ भेरे होंगे तुम्हारे साथ यहां तुम्हारे भाई का अंधिम संस्कार नहीं नहीं मेरे बिट्टो को मत मारना मेरे बिट्टो को मत मारना तुम जो काओ के जैसा काओ के वैसा ही होगा मेरे बिट्टो को मत मारना प्लीज मेरे बिट्टो को मत मारना देखो ये कैसा संजोग है निशा उस दिन मैं संजे शर्मा के खिलाब गवाही नहीं दे पाया क्योंकि मेरे पूरे परिवार का जीवन दाओ पे लगा था और आज इस अगनी को साक्षी मान कर तुने मुझे अपना पती मान लिया क्योंकि तुम्हारे एकलोते भाई की जान दाओ पे लगी थी निशा अपने जीवन से ज्यादा अपनों की मृत्यू का भै होता है इंसान को वरना अपनी मौत के डर से कोई नहीं दूड़ता सिर्फ अपने रिष्टो का कर्स चुकाने के लिए उसे मजबूर होना पड़ता है जैसे उस दिन मैं हुआ था और जैसे आज तुम्हे होना कि मुझे माफ करना पिट्टू चाहू था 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 किया पंडिती मेरी बेटी से साधी कर ली रम मुबारक और आपकी बेटी का घर बस गया पापा पापा कौन पापा किसका पाप इस शेहर में सब का पापा पंडित का ससुर यानिकी शहर का पापा मैं उस पंडित का खून कर दूंगा अजीव आदमिया यो अपने आतों से पनी बेटी को बेवा मनाना चाहता है पापा पंडित इस देश का भाविश्य है आप देखने एक नेक इस दिन पर प्रदानमंत्री जरूर बनेगा लो जी आप बैटे बिटाए प्रदानमंत्री का ससुर और यह प्रदानमंत्री का साला मिटाई का ओड़े शुट अब